हो जय जय है संतोशी माता भगतों की तु भागे विधा आतार दे है हम आपका गाह सुख संतोश का दोबर दार हो शुक्रवारे का दीने है पावन भगतों को लगता बड़ा मन भावन क्यों भी तुम्हे मनाएं आप उन भगतों की रखना लाज हो ध्याने तुम्हारा जो भी लगाते और चर्णों में शीष जुकाते कोता है सब का कल्या चर्णों में जो करे प्रडा हो मसंतुशी की ये गहा था आओ भगतों तुम्ही सुनाता मतों सुनों लगा करना सुनने से होगा कल्यार हो बात है भगतों सदियों पुरानी एक बुढ़िया की है ये कहानी उस बुढ़िया के बेटे साथ उन्हे सब की वहुए भी साथ हो छे वेटे तो खूब कमा दे कमा किधन वो घर में ला दे पर जो छोटा बेटा था घर में ही पड़ा रहता था हो नहीं कमाने को वो जाता बस खाता है और सो जाता उसको कुछ भी पिकर नहीं घर में भी उसकी कदर नहीं हो बुढ़िया उससे रोज ही कहती है क्यों बेटा तुम इतने आलसी सीर बड़े जो भाई है करते खूब कभाई है हो करने को काम ना तुम कभी जाते क्यों तुम खाली बैठे के खाते पर बुढ़िया के बातों का उस पर असर नहीं होता हो ना वो कोई काम है करता घर में ही बस विश्राम है करता यों ही दिन बिखते जाते हैं सब बड़े भाई कमाते हैं हो जब वो कमा कर घर में आते मा के हाथ का खाना खाते मुढ़िया खाना बनाती हैं प्रेमस सब को फिलाती हैं होन की जो ठन जो बच जहाती उसका लडू एक बनाती मेरे छोटी को बुलाती हैं उसको वही खिलाती हैं हो छोटी बहुने देख लिया हैं अपने पती को बता दिया हैं नहीं कमाने क्यों जाते बाईयों ही जुठन खाते ओ पतनी ने उसे जो बत लाया उसको यकीन ना फिर भी आया मोड के पतली सी चादर देखा उसने खुद जिप कर हो सुनी का है किया वहाना बुड़िया खिला रही सबको खाना जो जो ठन बच जाती है उसका लड़ू बनाती है हो छोटी बेटी को फिर बोली बेटा खाना खानों तुम भी बोला मुझको भूक नहें जोड दिया है हो सारा भीद वो जान गया है पतिनी ने तो सच ही कहा है अंकल उसे कब आई है करनी बड़े कमाई है ओ बुड़िया से वो बोला माता अब तक था नहीं कुछ मैं कमाता लेकिन अब मैं कमाऊंगा नौकरी करने जाऊंगा हो अपनी पतिनी से लगा कहने मुझे को भी है जाना कमाने घर में खीक से तुम रहना काम काज सारे करना हो अपनी घर से दूर वो जाकर एक सेठे का लग गया ना कर मतनी घर में अकेली है बड़ी दुखी वो रहती है हो काटल कडियां वन से लाती और भूसी की रोटी खाती सम करे उस पर उड़ियां पतनी बड़ी उसकी दुखियां हो एक दिन वहां गई लकड़ी लाने क्या मन में है आया जाने मा संतोशी का अंदिर चली गई उसके धीतर हो दिखा ओरती पूजा है करती मा संतोशी का नाम सुमिरती में क्या सावश पूछ लियां इस पूजा से लाभ है क्यां हो एक औरत है उसे कहने लगे ये है वहना मा संतोशी हम सबने है रत किया करने आई है पूजा हो शुक्रवार का रत किया है संतोशी मा की हम पे दया है रत करे जो शुक्रवार संतोशी मा करे उधार हो शुक्रवार जो सोलख करती मा कुशियों से जोली भरती फिर करना ओध्यापन है रत का यही तो नियम है हो छोटी भोहों के मन में आया संतोशी मा को शीश जोकाया नगी सुचने मन में है रत मुझे भी करने है हो मन में सुच के जो है यह आये पती की उस दिन चीठी आये पढ़कर के वो हुई प्रसत चेठी के साथ में है जाधन हो माता से वो करती है वीनते नहीं जरूरत मा मुझे धनकी कि इतनी विनते मेरी सुन लो मेरे पती को लोटा लो हो शुक्रवार का व्रत में करूंगी मन में आपका ध्यान धरोंगी शुक्रवार फिर आही गया चोटी वहू ने व्रत किया हो शुक्रवार तो जब जब आए ब्रत तो वहू सब करती जाए मा संतोशे से ये कहे मेरा पती अब लोटा आए ओ उस के पती को याद है आए अपने सेठी सी छूटी है जाए चूटी है सेठ ने भेज दिया बहुत सधन भी साथ दिया ओ घर में जब वो लोटके आया पतनी को भटी हाल में पाया जाने गया सचाई है पतनी की धीर बदाई है ओ पतनी ने भी उस से कहा है मा संतोशी की ये दया है रद किया हर शूकरवार माता का है ये उपकार ओ कल है मेरा ब्रत सो लहावा ओ द्यापन है व्रत का करना आई बायों को बुलवाओ सब को नोता दे आओ ओ शूकरवारे जो सोलवाया सब को सिरी घर में बुलाया सूच रही सब जेठाने कैसे बनी है ये महारानी ओ उसकी मन में पाप है आया ओ द्यापन भंग करना चाहाँ जैसे ही खीर बनाई है उसमें मिलादी खटाई है हो ओ द्यापन भंग फिर तो हुआ है माता ने बड़ा क्रोध किया है उसको मान गया लगवा जिसने भी ये कर्ब किया ओ छोटी बहुने सब कुछ जाना अपनी भूल को सबनी माना मां से करन लगी बिनती दे दो मां हम को मां भी ओ मैंने भी तो किया इंसाफ है सब को माने किया माफ है माता हो गई प्रसन है व्रत्खा किया हो ध्यापन है ओ उसी के जठानिया भी पचता आए अपने अपने घर जब आए हम को भी लगी सोचने है हम को भी बत करने है हो सबने मिलकर प्रत किया है मा की उन पर भी तो दया है सुलह किये है शुक्रवाद सब परवादे किया उन पर दा हो मा संतोशी की ये कथा है जो भी कहता और संता है निर्बा करेवा संतोशी करते कि दिके प्रत जो भी हो मा भगतों की भागे विधाता सुख संतोश की भी है दाता तो मता को सुने ले जो एक बार हो जाए उसका भी उता